एक सवाल है कि किसी भी रिश्ते को सबसे अच्छी तरीके से निभाने के लिए और सबसे बेस्ट तरीके से निभाने के लिए सबसे अच्छा तरीका क्या है? What's the best way to manage relationship शुरुआत करते हैं एक छोटी सी स्टोरी से। Darren Hardy 18 साल की उम्र में एक सेमिनार में गए थे। Darren Hardy कौन है? Darren Hardy यूएस से बिलोंग करते हैं। वह यूएस के एंटरप्रेन्योर हैं, सक्सेस मैगजीन के डायरेक्टर हैं और the compound effect book के ऑथर भी हैं। तो Darren Hardy एक सेमिनार में गए थे। उस सेमिनार के स्पीकर ने लोगों से सवाल किया कि किसी भी रिश्ते को निभाने के लिए सबसे अच्छा तरीका क्या है और उस रिश्ते को लॉन्ग टर्म तक चलाने के लिए एक इंसान को कितनी ज़िम्मेदारी लेनी चाहिए और कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए। सो Darren Hardy ने तुरंत जवाब दिया कि ऑब्वियसली फिफ्टी फिफ्टी मतलब कि किसी भी रिश्ते को निभाने के लिए एक इंसान फिफ्टी परसेंट ज़िम्मेदारी निभाए और फिफ्टी परसेंट दूसरा आदमी निभाए। पीछे से एक आदमी ने और जवाब दिया कि नहीं, हमें थोड़ी सी ज़्यादा ज़िम्मेदारी निभानी चाहिए, इसलिए रेशियो होना चाहिए फिफ्टी वन फोर्टी नाइन। बैठे हुए एक और आदमी ने जवाब दिया कि एक रिश्ते में हमें कुछ ज़्यादा ही एफर्ट करना चाहिए, मतलब कि एट्टी परसेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी हम लें और ट्वेंटी परसेंट कोई दूसरा आदमी ले, जो इंसान हमारे Relationship में है। तो स्पीकर ने इन सब की बातों को नकार दिया और बोर्ड पर एक बड़े से अक्षर में कुछ लिखा और उस बड़े से अक्षर को देखकर लोग अमेज्ड हो गए, अचंभित हो गए। उस बड़े से अक्षर में लिखा हुआ था हंड्रेड ज़ीरो, मतलब कि किसी भी रिश्ते को निभाने का सबसे अच्छा तरीका है कि एक इंसान हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी ले और दूसरे से एक भी चीज़ की उम्मीद मत रखें। मतलब ये कि एक रिश्ते को अच्छे से चलाने के लिए आपको हंड्रेड परसेंट एफर्ट डालना है, हंड्रेड परसेंट ज़िम्मेदारी लेनी है और हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है, और बिना इस उम्मीद के कि मैंने इस इंसान के लिए जो जो किया है बदले में वो भी मेरे लिए वही सब करे। ये होता है रिश्ता निभाने का सबसे अच्छा तरीका। बट प्रॉब्लम ये हो जाती है कि ज़्यादातर लोग एक रिश्ते में बहुत ज़्यादा उम्मीदें पाल लेते हैं और एक आदमी के पर्सपेक्टिव से देखें तो कहीं ना कहीं ये सही भी है कि भाई रिश्ता है तो उम्मीद तो होगी ही ना। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत और सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो तब हो जाती है जब किसी एक रिश्ते में एक बंदे का उम्मीद टूट जाता है। वो सोचता है कि यार मैंने इसके लिए ये ये चीज़ें किया, फ़लाँ फ़लाँ चीज़ें किया और मैं उसने मेरे लिए कुछ भी नहीं किया। और सही बात है कि कहीं ना कहीं जब उम्मीदें टूटती हैं तो बहुत ज़्यादा दिल दुखता है। सो आप आज से ये ट्राई करो कि एक इंसान के लिए सब चीज़ करो और बदले में एक भी चीज़ की उम्मीद मत रखो। किसी भी एक चीज़ की उम्मीद मत रखो कि मैंने जो जो उसके लिए किया है वो भी मेरे लिए वही सब करेगा। ट्रस्ट मी, जब आप किसी के लिए उम्मीद नहीं रखते हो और वो आपके लिए कुछ करता है तो आपको बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है, बजाय उसके कि आप किसी से एक उम्मीद करते हो और वो आपके लिए कुछ कर देता है, क्योंकि आपको पता होता है कि वो इंसान मेरे लिए ये ये सब चीज़ें करने वाला है तो आपको इतनी खुशी नहीं मिलती। और वहीं जब कोई अनएक्सपेक्टेड चीज़ कर देता है बिना उम्मीद किए तो उस खुशी की बात ही अलग होती है, उसको आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते, उतनी खुशी होती है। सो अंत में एक शेर है, उससे मैं एंड एंड करना चाहूँगा, जो मैंने इंस्टाग्राम पे देखा था कि किसी से एक उम्मीद बांध लीजिए अगर रिश्तों का जनाजा निकालना है। This is FARHAN SHAMIMI signing off.